Hello everyone, my name is Anuj kumar. आज मैं आपके सामने top selected question physical education for B.P.Ed and M.P.Ed entrance exam. B.P.Ed और M.P.Ed entrance exam में बार बार पर रिपीटेड होने वाले क्वेश्चन मैंने इस वीडियो में कवर किए हैं। वो क्वेश्चन आपके सामने मैनिपुलेट कर कर दे दिए जाते हैं। मैं आपको बताऊंगा किस किस टाइप से वो क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है सारे के सारे। जैसे कि आपके सामने पहला क्वेश्चन है किशोरावस्था, इंग्लिश में बोलते हैं इसको एडोलसेंस। क्वेश्चन पूछा जाता है एडोलसेंस एज कितने से लेकर कितने तक होती है। तेरह से लेकर उन्नीस के बीच की जो आयु होती है उसको हम बोलते हैं एडोलसेंस एज, किशोरावस्था। अगर आपके सामने साढ़े बारह से लेकर और उन्नीस है वो भी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, एडोलसेंस जो एज है, एडोलसेंस जो वर्ड है वो कहाँ से लिया गया है, किस वर्ड से लिया गया है? लैटिन वर्ड। एग्जाम में आएगा आपके सामने। एडोलसेंस जो वर्ड लैटिन वर्ड से लिया गया है वो कौन सा वर्ड है? एडोलसेयर। इसका अर्थ क्या होता है? ग्रो टू मैच्योरिटी। इस उम्र में व्यक्ति मैच्योर हो जाता है, जिम्मेदारियों को समझने लग जाता है, इसलिए इसको बोलते हैं ग्रो टू मैच्योरिटी। हर एक एक क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number two, adolescence age को किस नाम से जाना जाता है? एडोलसेंस एज को किस नाम से जाना जाता है? इसको हम बोलते हैं teen age. Very very important question. Teen age को ही हम एडोलसेंस बोलते हैं, प्यूबर्टी एज, एज बोलते हैं, किसी भी नाम से इसको हम पुकार लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने question number three, adolescence age का दूसरा नाम क्या है? Answer one, puberty age. Puberty age का मतलब होता है, महिलाओं की अगर बात करें तो मेंस्ट्रुएशन साइकिल शुरुआत हो जाती है, उनके बाल लंबे लंबे हो जाते हैं, ये उनके महिलाओं के अंदर सिम्टम्स होते हैं। पुरुषों की अगर बात करें, प्यूबिक हेयर आना, अंडर आर्म हेयर आना, दाढ़ी आना, मूछें आना, इस टाइप के सिम्टम्स देखने को मिलेंगे एडोलसेंस एज में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने question number four, adolescence age को किस नाम से जानते हैं? मैच्योरिटी एज। मैंने आपको बताया मैच्योरिटी एज इसलिए बोलते हैं, इसमें व्यक्ति परिपक्व हो जाता है, जिम्मेदारियों को समझने लग जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने question number five, menstruation age को किस नाम से जानते हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको हम बोलते हैं एडोलसेंस एज। मैंने इस टाइप के क्वेश्चन इसलिए बनाए हैं कि आपके सामने कैसे भी क्वेश्चन आ जाए और आप उसको सही कर दें।
Next question, question number six, childhood और अडल्टहुड एज के बीच की आयु को किस नाम से जानते हैं? Answer one, adolescence age. Question बार बार पे एग्जाम में पूछा जाता है, चाइल्डहुड अडल्टहुड एज के बीच की आयु को किस नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने question number seven, aggression age को किस नाम से जाना जाता है? एग्रेशन का अर्थ होता है गुस्सा। बच्चों में जो गुस्सा आती है वो किस एज में ज़्यादा आती है? वो तेरह से लेकर उन्नीस की जो आयु होती है उसमें व्यक्ति बहुत ज़्यादा गुस्से वाला, अपराध वाला, लड़ाई झगड़े वाला, लड़ाकू, इस टाइप के जो है उसके अंदर सिम्टम देखने को मिलते हैं। हम उसको क्या बोलते हैं? Adolescence age. एक एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जुवेनाइल डेलिक्वेंसी, इसको हिंदी में बोलते हैं बाल अपराध आयु को किस नाम से जानते हैं? Adolescence age. इस उम्र में ही तेरह से लेकर उन्नीस के जो बीच की जो आयु होती है, अगर उस व्यक्ति को अच्छा एनवायरनमेंट मिल जाता है तो अच्छा व्यक्ति बनता है, अगर ख़राब मिल गया तो ख़राब बन जाएगा। यही उम्र हमारी लाइफ को बनाने में बहुत बड़ी भूमिका निभाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine, first menstruation cycle को किस नाम से जानते हैं? जो महिलाओं में जो मेंस्ट्रुएशन साइकिल होता है, शुरुआत जो होती है, मैंने आपको बताया कि बारह से लेके साढ़े बारह से लेके या तेरह भी हो सकता है, इतने से शुरुआत होती है। उस शुरुआत को हम बोलते हैं मेनार्के। जो महिलाओं में मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है उसको क्या बोलते हैं? Menarche. Next question, question number ten, महिलाओं में मेंस्ट्रुअल साइकिल की शुरुआत किस आयु में होती है? क्वेश्चन पूछा जाता है कि महिलाओं में जो मेंस्ट्रुअल साइकिल की आयु की शुरुआत किस समय में होती है, वो तेरह से लेके उन्नीस के बीच में उसकी शुरुआत हो जाती है। अगर साढ़े बारह है वो भी सही है। एक एक क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने क्वेश्चन नंबर इलेवन, अंतिम मेंस्ट्रुएशन साइकिल को किस नाम से जानते हैं? महिलाओं में अंतिम मेंस्ट्रुएशन साइकिल जो होता है उसका क्या नाम है, यह कब होता है? मैं आपको बता दूंगा कि पचास से जब व्यक्ति बड़ा हो जाता है, पचास साल से ज़्यादा बड़ा हो जाता है, तो जब ये शुरुआत हो जाता है उसको बोलते हैं मेनोपॉज। अंतिम साइकिल को क्या बोलते हैं? Menopause. Very very important question. Next question है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, यूटेरस की अंदर वाली लेयर को किस नाम से जानते हैं? हम यहाँ पर बात कर रहे हैं वीमेन। किसकी बात कर रहे हैं? वीमेन।
अंदर वाली जो लेयर होती है यूटेरस की, उस लेयर का नाम क्या है? ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा गया है। उसको हम बोलते हैं एंडोमेट्रियम। एक एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाला है, B.P.Ed का एग्जाम हो या M.P.Ed का एग्जाम हो। Thank you very much.